सो फ्रेंड्स, आज हम करने वाले हैं कुछ अजब गजब। अब अजब गजब क्या, हम आपको ले चलेंगे ऊंचाइयों पर। कैसी ऊंचाइयाँ, अब ये देखते हैं कैसी ऊंचाइयाँ। थोड़ा सा बस हम चल के पहुँचते हैं वहाँ पर, बहुत ही पास और ऊंचाइयों पर। चलिए देखते हैं फिर। तो अभी तो हम लोग उतर रहे हैं सीढ़ियाँ। ऊंचाइयों पर जाने के लिए सीढ़ियाँ चढ़नी पड़ती हैं, लेकिन हम लोग उतर रहे हैं सीढ़ियाँ। ये फिर से वही पोर्शन आ गया हमारा स्टेयर्स का green portion. So greenery everywhere. अब चलते हैं आगे, खुलेगा राज। तो अब हम लोग खड़े हैं यहाँ अपने घर के नीचे। पीछे कार है लेकिन हम कार से कहीं नहीं जा रहे हैं। उन ऊंचाइयों पर जाने के लिए हमको पैदल ही जाना होगा। तो अभी आगे खुलेगा राज, धीरे धीरे बढ़ते हैं आगे। अपने घर के गेट से निकलने से पहले हम आपको दिखाना चाहते हैं अपने घर की ऊंचाई। तो ये देखिए, ये देखिए हमारे घर की ऊंचाई। लेकिन इस ऊंचाई की बात हम बिल्कुल भी नहीं कर रहे थे। हम आपको ले चलेंगे कुछ दूसरी ही ऊंचाइयों में। तो ये देखिए, ये हम आए हैं अपने घर के सामने। ये है हमारे फ़ौजी भाई साहब, तो फ़ौज से रिटायर हैं। आप देखिए, बिल्कुल देख के ही लगता है। <laughs> और ये जो घर है ये इस समय एक क्लॉक टावर की तरह हो चुका है। बहुत ऊंचाई, इतना ऊंचा कि हम ऊपर जाते जाते भी थकेंगे और फिर वहाँ से देखेंगे हम कानपुर के नज़ारे, और वहीं से हम देखेंगे अपने घर को भी। तो अब फौजी भाई साहब के साथ हम लोग चल रहे हैं ऊपर, तो चलते हैं, आगे बढ़ते हैं। फर्स्ट फ्लोर पे पहुंच चुके हैं अब हम चल रहे हैं सेकंड फ्लोर की तरफ। Now this is second floor. तो this is basically a boys hostel. फौजी भाई साहब रहते हैं नीचे और ऊपर सभी फ्लोर्स पे हैं बच्चे। बहुत ही बढ़िया एटमॉस्फेयर है इस हॉस्टल का।
अब हम आ गए हैं फोर्थ, पता नहीं कितने फ्लोर चढ़ाए हैं, थक चुके हैं। और ये देखिए निकल के आए हम छत पर, और ये अभी पहली छत है, इसके आगे अभी और भी बाकी है।
बाकी ऊपर चलिए।
अब इन ऊंचाइयों को अभी हम और कायदे से आपको दिखाएंगे। तो ये देखिए इस हाइट से आपको दिखाई पड़ रहा है J K Temple. ये हम लोग लगभग 6th या 7th floor के आसपास पहुंच चुके हैं।
70 फीट।
नियर अबाउट फिट में बताता हूँ मैं आपको, नियर अबाउट 75 फीट हाइट पे हैं हम। और यहाँ से दिख रहा है J K Temple. और भी यहाँ कानपुर के बहुत ही बिंदास नज़ारे हैं।
ये डबल है सिंगल है।
ये देखिए कुछ टावर्स भी दिख रहे हैं पीछे।
लेफ्ट साइड में हम लोग इतने हाइट में बता देना कि टावर देखिए।
हाँ, ये टावर के लगभग इक्वल हाइट पे पहुँच गए हैं हम।
लेफ्ट साइड में टावर बिल्कुल नज़दीक।
लेफ़्ट साइड में जो टावर्स हैं ये बिल्कुल बहुत पास पास हैं हमारे। पीछे धुंध सी नज़र आ रही है। फिर से देखिए ये लेफ़्ट साइड वाला टावर। और अब हम धीरे धीरे इधर घूम रहे हैं। देखिए ये आ गया फिर से J K Temple.
ये नज़दीक टावर है ये।
ये देखिए अब ये बिल्कुल इस बिल्डिंग के बगल वाला टावर जो कि लगभग हाइट के बराबर ही है। तो इतनी ऊंचाई पर हैं अभी हम। और फौजी अंकल जो हैं, फौजी भाई साहब हमारे बच्चों के अंकल, वो बिल्कुल हमारे घर के सामने ही रहते हैं। तो जब हम लोग करवा चौथ में चांद देख रहे थे तो वो चांद जो है इसी घर के पीछे छुप गया था। <laughs> ये मिलिट्री के लोग बिल्कुल परफेक्ट होते हैं, पता नहीं उनको रिटायर क्यों कर दिया जाता है। थोड़े दिन और रखना चाहिए फ़ौज में। ये देखिए अब हम आपको दिखा रहे हैं मेट्रो स्टेशन। अभी अभी जब हम व्यू ले रहे थे तो हमें पता लगा कि कानपुर का गुटैया क्रॉसिंग मतलब Rawatpur Metro Station भी नज़र आ रहा है यहाँ से।
Rawatpur.
जब ट्रेन यहाँ से गुजरेगी तो यहाँ से हम देख सकते हैं छत पर आकर। तो हमारे लिए तो ये बहुत ही नई बात है, कानपुर में मेट्रो पहले थी नहीं। दिल्ली में तो लोग अक्सर देखा करते हैं मेट्रो स्टेशंस, लेकिन हमारे लिए ये बहुत ही अनुभव अच्छा होगा।
ये देखिए इतनी ऊंचाई पर भी खेती हो रही है।
ये क्वाथ का पेड़ है।
तो ये है क्वाथ। क्वाथ क्या होता है?
रामदेव बाबा ने क्वाथ की फली बोला खाओ, बीज खाओ, वो वाली है, जिसको अपनी भाषा में केमाच भी बोलते हैं।
अच्छा अच्छा, क्वाथ जो है वो रामदेव बाबा कहते हैं कि इसकी फली जो है वो खानी चाहिए, तो इससे स्वास्थ्य लाभ होता है।
और ये तरोई भी एक दिखा दो।
और ये एक तरोई भी है देखिए इतनी ऊंचाई पर। तो जो लोग प्रकृति प्रेमी होते हैं देखिए इस हद तक काम करते हैं। और आपने हमारी छत पे भी देखा है खूब सारे गार्डन, तो हमारा इंस्पिरेशन जो है वो यहीं से हुआ था। जब यहाँ पहले क्यारियाँ बनी तो यहाँ से हम लोगों ने भी फिर धीरे धीरे बनाना स्टार्ट किया। और अब देखिए ये नीचे कितना ग्रीन है। और ये आप देख सकते हैं, देखिए ये आप पहचान नहीं पाएंगे, ये गन्ना है, गन्ना। 6th floor पे 60 फीट की ऊंचाई पर गन्ने की खेती हो रही है।
आराम पर जाइएगा।
कोई सोच ही नहीं सकता कि इतनी। अब हम देखिए धीरे धीरे बहुत बहुत धीमे धीमे इन सीढ़ियों को उतार रहे हैं। इतनी ऊंचाई पर गन्ने की खेती बिल्कुल एक्सपेक्टेशन से ही परे है। अभी अब मैं आपको धीरे धीरे नीचे चल के प्रॉपरली दिखाता हूँ। ये देखिए बेल, जो बेल का आइडिया है, जो हम अपने घर में आजकल बेल लगा रहे हैं, वो सब यहीं से निकला हुआ है। और अब हम लोग गन्ने के पास पहुंच चुके हैं, एक फ्लोर नीचे आके। ये देखिए भाई, आपको मैं पास से दिखाता हूँ ज़रा गन्ने की मोटाई। ये देखो आप, अभी ये लगभग 2.5 फीट का हुआ है और अभी ये कम से कम 6 फीट का होगा। तब सोचिए आप ये कितनी ऊंचाई तक जाएगा। तो 60-65 फीट की ऊंचाई पे गन्ने की खेती, और सिर्फ एक देखिए छोटी सी क्यारी। तो ये सब आप लोग भी कर सकते हैं। प्रकृति प्रेमी बनिए, ऑक्सीजन की बहुत ज़रूरत है देश को। ये देखिए एक छोटा सा गार्डन इधर भी है, बढ़िया बढ़िया पौधे लगे हुए हैं। तनिष वहाँ देख रहे हैं कौन कौन से हैं। और यहाँ पे कुछ बर्तन हैं क्योंकि ये हॉस्टल है और एक बढ़िया हॉस्टल जहाँ मेस की व्यवस्था भी की गई है। और ये देखिए आप मेस, तो यहाँ जितने भी बच्चे रहते हैं उनके लिए खाना बनता है यहाँ पर। अब चलते हैं एक फ्लोर नीचे फिर से,
क्या कहाँ जा रही हो? बस टंकी को दिखा दो, टंकी को दिखा दो, वो जा रही है।
हैं कह दो रुको अभी दिखाते हैं।
तन्वी
तन्वी इस समय अपने घर में है। अब हम लोग यहाँ से फोकस करेंगे। देखो
अबे तुमको दिखाना है, पापा ने कहा है।
चली गई वो, चली गई।
ये देखिए हमारा घर कहाँ है भाई, ढूंढो ज़रा। हाँ, ये जिसमें ग्रीन सीट्स लगी हैं ये है हमारा घर। जूम करके दिखाते हैं आपको। ये देखिए, ये हमारा घर दिख रहा है। सब नीचे ग्रीन ग्रीन ही है चारों तरफ, जिधर भी आप देखेंगे। और ये है हमारे घर की छत। अब यहाँ से आपको रोड का नज़ारा दिखाते हैं, कहीं फ़ोन ना गिर जाए नीचे। हर तरफ ग्रीनरी, इस तरफ टावर, ऊंचा सा टावर। और ये हैं कानपुर के घर। अब देखिए ये हम 3 फ्लोर नीचे आ चुके हैं। अब यहाँ से सीन कुछ इस टाइप के नज़र आ रहे हैं। कानपुर सब पूरा डेंस है, काफ़ी पास पास हैं सभी घर। तो अब हम लोग वापस चलते हैं धीरे से अब अपने घर की तरफ। तो ये थी ऊंचाइयाँ। ये देखिए, जब भी हम अपने घर में नीचे आते हैं तो हमको कई नए नज़ारे देखने को मिलते हैं। ये हमारे हैं प्यारे प्यारे डॉगी, और ये देखो ये स्कूटर में चढ़ के बैठे हैं। और देखो कितना एंगल बना के वो लेटने का कोशिश कर रहा है। एक ने नीचे जगह बना रखी है और एक ने ऊपर। और ये है मेरी स्कूटी, ये देखिए इनको बैठना है हमारी स्कूटी पे, क्योंकि इनको बड़ी आराम मिलती है उस पर। कितना बढ़िया लग रहा है ना, प्यारा सा बैठा है स्कूटी पे, सो रहा है। हाँ, और ये हैं, इनकी बदौलत है ये सब कुछ, क्योंकि ये बहुत प्यार करते हैं।
इन डॉगीज से। और देखिए ये प्यार का नतीजा। तो दोस्तों ये देखिए आपने ऊंचाइयाँ, तो इन्हीं ऊंचाइयों की हम बात कर रहे थे। हमने आपको उतनी ऊंचाइयों पर ले जाके आपको दिखाए हमने कई सारे नज़ारे कानपुर के। तो सब्सक्राइब करिएगा हमारे चैनल को और बने रहिए हमारे साथ। ऐसी ही अजीब अजीब बढ़िया बढ़िया मज़ेदार चीज़ें होती रहेंगी हमारे चैनल Zapp Family पर बार बार। फिर मिलेंगे दोस्तों।